गूड इमनिंग एवरीबडी प्रोफेशनल कोमर्स हांट के ऑनलाइन क्लास एकाउंट्स बॉस में आपका स्वागत है यह मेरा थार्ड वीडियो लेक्चर है आज हम आपको डिफरेंज बताने वाले हैं रिसीट अन पेमेंट और दूसरा इनकाम अन एक्पेंडिचर एकाउ अपने स्टूरेंट्स के डाउट किलियर करना चाहूँगा जिनों ने मुझसे पूछा कि सर आप एक बार नॉन प्रोफिट और प्रोफिट मेकिंग और नाइशन में कैपिटल या कैपिटल फंड के बेसिस पर डिफरेंस बता दीजे तो मैं आपको बता दू बटा जैसे क आप सभी लोग पढ़ चुके होंगे 11th standard में profit making organization के बारे में वहाँ आप जानते होंगे कि capital किसे कहते हैं जब कोई माली किया partner जो पैसा business में लगाता है हम उसे ही capital बोलते हैं जबकि यह जो non profit organization वाले होते हैं यह business तो run नहीं करते इसलिए यहाँ पे कुछ पैसे fund के रूप में donation के रूप में subscription के रूप में membership fees के रूप में मिलता है हम उसी पैसे को capital fund या general fund या corpus fund के नाम से जानते हैं आसा करते हैं यह आपको clear हो चुका होगा खेर आज की class में मैं आपको difference बताने वाला हूँ receipt and payment और income and expenditure के बीच में आईए मैं आपको बता दू nature के आधार पे कैसे बाटेंगे दोनों को तो बैटा receipt and payment का जो nature होता है वो real account होता है real account तो जानते ही होगे unit what comes in credit what goes out ठीक है बैटा तो यह real account होता है इस receipt and payment में हम लोगो though جो पैसे आते हैं उनने debit में लिखते हें जो पैसे जाते हैं कहीं वो credit में लिखते हैं जब को सारे expense को लिखते है क्या-kya item record करते हैं receipt and payment मे इसके अधारप अggर Safe differentiate किये दोनों को तो मैं आपको बता दू यहाँ पे दोनो capital और revenue item दोनों ही हम लोग record करते हैं जबकि यहाँ पे सिर्फ revenue item को ही record करते हैं वैसे capital और revenue item क्या होता है मैं आगे आपको जरूर discuss करने वाला हूँ आजी के class में periods के दार पे मैं बात करूँ तो बेटा यहाँ पे पैसा किसी भी साल का मिले अगर current year में चाहे वो पैसा 2018 का पैसा हो जो current year में मिला हो चाहे 19 का पैसा है मुझे current year में मिला हो चाहे 2021 का पैसा हो जो मुझे current year में मिला हो चाहे 2022 का पैसा है जो मुझे current year में मिला हो यह दोनो next year हो गया यह दोनो previous year हो गया यह आपका current year हो गया जो जो भी पैसा चाहे वो cash में हो या bank transaction हो वो मुझे मिले current year में हम उसे record करते हैं जबकि यहाँ पे सिर्फ current year के पैसे को record करते हैं मतलब 2020 से related ही पैसे को record करते हैं चाहे वो पैसा मिला हो या ना मिला हो अगर हम बात करें adjustment का तो receipt and payment में कोई adjustment नहीं होता है जबकि income and expenditure में adjustment होता है अगर हम बात करें कि कौन से system को follow करते हैं receipt and payment को बनाते समय तो मैं आपको बता दू cash basis cash system को follow किया जबता है जिसमें सिर्फ और सिर्फ cash और bank transaction का recording होता है मतलब इस वाले में receipt and payment में कोई भी credit transaction का recording नहीं होता है जबकि इसके विपरित accrual system को हम record करते हैं income and expenditure account में accrual system बोले तो cash या credit transaction मतलब किलिए रोगया recording इसमें सिर्फ cash और bank transaction को record करते हैं और इसमें किस को record करते हैं तो cash plus credit जो की और जो non cash transaction है जैसे कि depreciation हम उसी ही सिर्फ record करते हैं thank you आए आगे बढ़ते हम लोग मैंने आपको जैसे बताया कि difference बताने वाला हूँ आज उसके बाद मैं आपको बताऊं capital expenditure किसे कहते हैं आए मैं आपको बता दू capital expenditure किसे कहते हैं आए definition परते हम लोग benefit of which extent beyond one accounting period जिसकी benefit हम लोग एक साल से जादे उठाते हैं उसको हम capital expenditure बोलते हैं वैसे इसके बारे में हम लोग 11th class में already पढ़ चुके हैं खैर जब हम land purchase करते हैं building purchase करते हैं तो उसमें जो मेरी cost लगती है वो कालाती है capital expenditure is it clear आए बटा आए बड़े revenue expenditure किसे कहते हैं तो मैं आपको बता दू बटा revenue expenditure उस expenditure को बोलते हैं जिसका benefit हम लोग एक accounting period के अंदर उठा लेते हैं revenue revenue वो ले तो recurring recurring वो ले तो जो बार बार होता हो जैसे कि हम rent salary कोई भी insurance हम बार बार देते हैं बार बार देते हैं educational grant हम बार बार देते हैं तो उसको बोलते हैं हम लोग revenue expenditure capital receipt किसे बोलते हैं which are not revenue जो revenue nature का नहीं हो जैसे कि building के लिए हमें जो fund मिला हमको receipt मिला sale of fixed assets से मतलब assets को sale करने से मुझे जो पैसे मिलें चाहे कोई member हमारे non-profit organization में admit होता है वो जो हमें lifetime fee देता है उसे हम बोलते हैं capital receipt वही revenue receipt को बोलते हैं बटा received as an income by the organization in carrying out the activities business sorry non-profit organization के जितने वी activities हैं उनको चलाने के लिए हमें जो income होती है जैसे कोई हमें rent दे दिया कोई interest दे दिया कोई entrance fee दे दिया admission fees दे दिया तो वैसे कोई भी पैसे जो हमें मिलता है जैसे हम old newspaper अपना है उसको बेच देते हैं या कोई हमें donation दे दिया या कोई हमें subscription दे दिया जिसके बारे मैं आपको बताऊंगा आगे तो यह सारे हमें revenue receipt के नान से जानते हैं यह recurring होता है बार-बार होता है बतला non-profit organization को भी run करने के लिए हमें पैसे की जुरूत होगी तो उस पैसे को जो हमें मिलते हैं हमेशा उसे हम revenue receipt बोलते हैं खैर आगे आए एक और डिफरेंस हम लोग जल्दी से complete करते हैं जो income and expenditure और profit and loss account के बीच में है यह काफी easy है बेटा income and expenditure हम बनाते हैं surplus और deficit निकाले के लिए मतलब अगर debit जादे होगा credit से तो हम उसे बोलते हैं deficit कमी हो गई जब credit जादे हो income side जादे हो debit से तो हम उसको बोलते हैं surplus उसी परकार से बेटा जब net profit और net loss profit and loss में होती है जानते हैं इसमें भी यह income and expenditure कौन बनाते हैं भाई तो non profit organization बनाते हैं profit and loss account कौन बनाते हैं बेटा तो यह बनाता है profit making organization method यह जो income and expenditure है मैं आपको बतातू इसे हम किसके अधार पर बनाते हैं बेटा prepared from receipt and payment account and additional information मतलब आपके exam में जो question होंगे वो आपको बनाने हैं आपके question में receipt and payment बना के दिया होगा आपको additional information होगा इसके इन दोनों के basis पे आप बनाईएगा income and expenditure account जबकि आप जानते है profit and loss account कैसे बनता है आप जानते हैं आप trial balance बनाते होंगे additional information को लेते होंगे 11th standard में आप वहां से profit and loss trading account बनाते थे ठीक है मैं एक और आपको notes तुरह बता दू sometime from trial balance where complete set of books of account are maintained उससे भी हम income and expenditure बनाते हैं ये वाली आपको नहीं पढ़नी है बेटा सिर्फ ये वाली पढ़नी है एकदम easy वाली आपको पढ़ने हैं बच्चे की तरह 12th में beginners के रूप में आईए मैं आपको आज की class खतम करता हूँ बाए